Hello friends, welcome to Roshan ki class YouTube channel. आप सभी का आज की इस गणित की पाठ्य योजना में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की आप देख सकते हैं पाठ्य योजना संख्या है इक्यासी। इसका मतलब है कि अस्सी पाठ्य योजना Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल पे अलग अलग प्लेलिस्ट वाइज अपलोडेड है। वहाँ पे जैसे अगर आपको हिंदी की पाठ्य योजना चाहिए तो वहाँ पे हिंदी की पाठ्य योजना वाली प्लेलिस्ट में चले जाइएगा। मैथ की यानी कि गणित की पाठ्य योजना चाहिए तो गणित की पाठ्य योजना वाली प्लेलिस्ट में चले जाइए। आपकी सहायता के लिए मैंने वहाँ पे अलग अलग कैटेगराइज कर दिया है सभी प्लेलिस्ट को, जिससे आप लोगों को ढूँढने में, किसी भी पाठ्य योजना को ढूँढने में कोई दिक्कत ना आए। फिर भी अगर आप लोगों को वहाँ पे कोई पाठ्य योजना नहीं मिलती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में, यहाँ पे यूट्यूब पे किसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, या फिर Roshan Ki Class Facebook page पे जाके मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं चौबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर कोशिश करूँगा कि आपकी पाठ्य योजना आपके पास पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज की पाठ्य योजना की वीडियो। आप देख सकते हैं सबसे ऊपर आपको पाठ्य योजना संख्या लिखनी होती है, उसके बाद आपको विद्यालय का नाम लिखना है जिस विद्यालय में आप पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाएंगे। उसके बाद हमारी आज की जो पाठ्य योजना है वो कक्षा छः के लिए है, वर्ग है अ, यानी कि जो कक्षा छः का बच्चा है वो सेक्शन ए में पढ़ता है। और विषय है हमारा गणित का, उप विषय कक्षा छः में नहीं होता तो यहाँ पे उप विषय को खाली छोड़ दीजिएगा। कालांश है द्वितीय, मैंने पहले के वीडियोज़ में भी बता रखा है मैथ वाले कि जो गणित की पाठ्य योजना बनाई बनाई जाती है उसमें कालांश आपको प्रथम, द्वितीय, तृतीय या फिर चतुर्थ में से ही एक लिखना होता है। खासतौर से प्रथम द्वितीय लिखा जाता है क्योंकि गणित पढ़ाने में थोड़ा सा बच कहा जाता है कि बच्चों को कम समझ में आता है, तो इसको क्लास स्टार्ट जब होता है सुबह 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 तो पहले दूसरी क्लास में पढ़ा दिया जाता है, जिससे बच्चों का दिमाग फ्रेश रहता है और उनको अच्छे से समझ में आ जाता है। तो ये सारी टेक्निकलिटी आप लोगों को अगर सब पता होंगी छोटी छोटी तो आप अच्छे से अपने एग्जामिनर को इस चीज़ को बताएंगे तो वो आपसे अच्छे से खुश हो जाएगा और आपको अच्छे से नंबर देगा। उसके बाद यहाँ पे अवधि है पाठ्य योजना की चालीस मिनट की, और दिनांक लिखा है यहाँ पे। दिनांक से ये पता चलता है कि आप विद्यालय में किस दिन पढ़ाने के लिए गए थे पाठ्य योजना ये। तो जितनी चीज़ें अभी आपको वीडियो की स्क्रीन पे दिख रही हैं, इतनी सारी चीज़ें आपको श्यामपट्ट कार्य में भी करना होता है, जिसको सूक्ष्म शिक्षण यानी कि माइक्रो teaching में एक कौशल होता है, उद्देश्य लेखन कौशल। इसमें आपको श्यामपट्ट पे सारी चीज़ें लिखने के कौशल को प्राप्त करना होता है। इसमें आपको जितनी चीज़ें दिख रही है इतना आपको श्यामपट्ट पे लिखना होता है। उसके बाद एक चीज़ और लिखना होता है श्यामपट्ट पे, यहाँ पे प्रकरण आप देख सकते हैं, प्रकरण हमारा है व्यवहारिक प्रयोग में बड़ी संख्या है। तो आपको सिर्फ प्रकरण लिखना है, ये नहीं लिखना है कि कौन सा प्रकरण है, यानी कि व्यवहारिक प्रयोग में बड़ी संख्या है, इसको नहीं लिखना है। अभी प्रकरण लिख के श्यामपट्ट पे ब्लैंक छोड़ दीजिए। जब आप प्रस्तावना प्रश्न के द्वारा अपना प्रकरण निकलवा लेंगे उसके बाद यहाँ पे आप प्रकरण लिखिए नाम उसका। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रकरण के बाद लिखना होता है सामान्य उद्देश्य, यानी कि आपका एज ए शिक्षक, एक शिक्षक अगर आप हैं या फिर छात्राध्यापक हैं आप, छात्राध्यापिका हैं, तो आपका क्या उद्देश्य है सामान्य तरीके से इस विषय को पढ़ाने से बच्चों को क्या क्या सिखाना चाहते हैं आप। तो इसके बारे में यहाँ पे पॉइंट वाइज लिखा जाता है। इसमें मिनिमम आप चार से पाँच पॉइंट लिख सकते हैं, मैक्सिमम आठ से दस पॉइंट इसमें लिखा जा सकता है। तो देखते हैं इसमें पहला पॉइंट क्या है। इसमें पहला पॉइंट है दैनिक जीवन में गणित की उपयोगिता को बताना बच्चों को।
दूसरा पॉइंट है छात्रों में गणित विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना। तीसरा पॉइंट है छात्रों को गणित के प्रश्नों को हल करना सिखाना। चौथा पॉइंट है छात्रों में तार्किक ढंग से सोचने की क्षमता का विकास करना। और पांचवा पॉइंट है छात्रों को गणित विषय के शर्तों व नियमों को से परिचित कराना। ये था सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य के बाद एक हेडिंग लिखना होता है विशिष्ट उद्देश्य। जिस प्रकार सामान्य उद्देश्य का आपका पढ़ाने का उद्देश्य जो आपका विषय है उसको पढ़ाने से बच्चों में क्या-क्या विकास करना चाहते हैं उसके बारे में बताना था उसमें। विशिष्ट उद्देश्य में जो आप आज का पाठ्य योजना का टॉपिक पढ़ा रहे हैं, जैसे कि आज का हमारा टॉपिक क्या था, हमारा टॉपिक था यहाँ पे देख सकते हैं व्यवहारिक प्रयोगों में बड़ी संख्या है। तो उसको पढ़ाने से विशिष्ट उद्देश्य में वही चीज़ें लिखनी होती हैं कि संख्याओं, व्यवहारिक जीवन में जो संख्याओं के बारे में बता रहे हैं आप, उसको पढ़ाने से बच्चों में क्या किन किन चीज़ों का विकास होगा, उनको आप क्या सिखाना चाहते हैं इस पाठ को पढ़ाने से, तो उसके बारे में यहाँ पे पॉइंट वाइज लिखा जाता है। इसमें आपको मिनिमम तीन पॉइंट लिख सकते हैं आप और मैक्सिमम चार से पाँच पॉइंट भी इसमें लिखा जा सकता है। तो देख लीजिए, पहला पॉइंट है छात्रों को संख्याओं के बारे में बताना। दूसरा पॉइंट है छात्रों को व्यवहारिक जीवन में संख्याओं के उपयोग की जानकारी देना। तीसरा पॉइंट है छात्रों को किसी वस्तु को गिनने की विभिन्न इकाइयों के बारे में बताना। और चौथा पॉइंट है छात्रों को संख्याओं की सही जगह उपयोग करना बताना। उसके बाद विशिष्ट उद्देश्य के बाद आता है हमारा शिक्षा, शिक्षण सहायक सामग्री। इसको आप सहायक सामग्री भी लिख सकते हैं और या फिर प्रयुक्त सहायक सामग्री भी लिखा जा सकता है। इसमें वो सारी चीज़ें लिखनी होती हैं जिसकी सहायता आप चालीस मिनट की क्लास में teaching करते समय लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख लीजिए लिखा गया है चौक, डस्टर, लपेट, श्यामपट। ये सारी चीज़ें नेसेसरी हैं मैथ की क्लास अगर आप ले रहे हैं तो चौक, डस्टर और श्यामपट अत्यंत आवश्यक है। इसके बिना आप मैथ नहीं पढ़ा सकते हैं। दूसरा कोई सब्जेक्ट पढ़ाया भी जा सकता है लेकिन मैथ आप चौक, डस्टर और श्यामपट के बिना नहीं पढ़ा सकते। तो शिक्षण सहायक सामग्री में ये चीज़ें कंपलसरी यहाँ पे लिखना। उसके बाद एक आप छात्राध्यापक हैं तो आपके पास संकेतक होना चाहिए जो छड़ी के आकार का होता है। और उसके बाद एक अगर आप आज की पाठ्य योजना पढ़ा रहे हैं तो उसके हिसाब से आप संख्याओं को दर्शाता हुआ एक चार्ट भी ले जा सकते हैं सहायता के लिए। उसके बाद आपको हेडिंग लिखना है पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में आपको लिखना है छात्रों को संख्याओं के बारे में सामान्य जानकारी है, मतलब उनको संख्याओं के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है। उसके बाद आपको यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग लिखना है प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न का मतलब होता है यहाँ पे आपको अपना प्रकरण निकलवाना है इसके प्रश्नों के द्वारा, और मिनिमम इसमें आप तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं और मैक्सिमम पाँच से छः प्रश्न इसमें पूछा जा सकता है। इसमें आपको देख लीजिए प्रस्तावना प्रश्न का जो डिजाइन है इस तरीके से बनाया जाता है। पहले एक तीन कॉलम बनाना होता है, क्रम संख्या, छात्राध्यापक कथन और छात्र छात्रा कथन। इसमें छात्राध्यापक कुछ ऐसे प्रश्न पूछता है सिंपल से, उसके पूर्व ज्ञान, छात्र के पूर्व ज्ञान के हिसाब से, और छात्र छात्रा उसका उत्तर देते हैं और उसके बाद उनके उत्तर से वो अपना दूसरा प्रश्न बनाता है। तो यहाँ पे देख लीजिए पहला प्रश्न है संख्याएँ किसे कहते हैं, तो छात्र छात्रा बताएंगे जिनसे हम किसी वस्तु को गिनते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक प्रश्न पूछ लीजिए उनसे कि तीन पाँच आठ नौ में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, तो बच्चे बता देंगे सबसे बड़ी संख्या है नौ। उसके बाद तीसरा प्रश्न पूछिए कि कैसे पता चला कि नौ सबसे बड़ी संख्या है, तो यहाँ पे बच्चे बताएंगे बाकी संख्याओं से अगर हम तुलना करें तो पता चलेगा कि नौ सबसे बड़ी संख्या है। उसके बाद चौथा पॉइंट है, दैनिक जीवन में हम संख्याओं का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं। जैसे हम डेली रूटीन का में संख्याओं का यूज कहाँ कहाँ पे करते हैं, तो बच्चे बता देंगे सब्जी लेने जाते हैं तो हम एक किलो दो किलो जो भी चीज़ लेना है तो उसमें यूज करते हैं। दूध लेते हैं तो उसको हम लीटर से लेते हैं। इन सारी चीज़ों में हम डेली रूटीन में हम संख्याओं का यूज करते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे पांचवा प्रश्न पूछ लीजिए कि कितने मिलीग्राम में एक किलो, एक कितने मिलीग्राम में एक किलोग्राम होता है। तो यहाँ पे इसके बारे में अभी उनको बस संख्याओं की सामान्य जानकारी थी तो संख्याओं के बारे में तो बता दिया उन्होंने, परंतु अभी कन्वर्जन उनको नहीं पता है कि कैसे बदला जाता है मिलीग्राम को किलोग्राम में, किलोग्राम को ग्राम में, ये सारी चीज़ें उनको नहीं पढ़ाई गई हैं अभी कक्षा पाँच तक, तो ये नहीं बता पाएंगे, तो ये हो जाएगा समस्यात्मक प्रश्न। तो इसके बाद देख लीजिए यहाँ पे एक बार मैं आप लोगों को फिर से दिखा देता हूँ पूरा प्रस्तावना प्रश्न। यहाँ पे देख लीजिए पांचों क्वेश्चन। उसके बाद पांचों क्वेश्चन के बाद हम चलते हैं अपने हेडिंग उद्देश्य कथन पे। उद्देश्य कथन में आपको देख लीजिए लिखना है, छात्रों आज हम व्यवहारिक प्रयोग में बड़ी संख्याएं नामक पाठ का विस्तार से अध्ययन करेंगे। अब उद्देश्य कथन के बाद हमारे आता है lesson plan का सबसे डिटेल्ड टॉपिक पॉइंट, प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में अभी तक तो आपने सारी चीज़ें भावना बनाई कि किस तरीके से क्या पढ़ाना है आपको। अब आपको वो चीज़ पढ़ानी है प्रस्तुतिकरण में, उस चीज़ के बारे में बच्चों को बताना है। तो यहाँ पे हेडिंग लिखना होता है प्रस्तुतिकरण, और प्रस्तुतिकरण का देख लीजिए यहाँ पे इसमें पांच कॉलम होते हैं और पांचों कॉलम को एक पेज पे अगर बनाएंगे तो सारी चीज़ें अच्छे से नहीं लिख पाएंगे, इसलिए दो पेज जो एक एक दूसरे के सामने होते हैं दोनों पेज, उसका प्रयोग करके पूरे प्रस्तुतिकरण को बनाइए। देख लीजिए पहले पेज पे मैंने दो हेडिंग लिखी है, शिक्षण बिंदु, यहाँ पे मैं जूम करके दिखा देता हूँ। पहले पेज पे ये दोनों हैं, शिक्षण बिंदु छात्राध्यापक कथन, और दूसरे पेज पे यहाँ पे है छात्र छात्रा कथन, शिक्षण विधियाँ और श्यामपट्ट कार्य। तो दोनों पेज मिला के यहाँ पे ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। अब इसके बाद मैं एक साइड से दिखाता हूँ कि शिक्षण बिंदु में आपको वो पॉइंट लिखना होता है जिसका छात्राध्यापक कथन में व्याख्या की जाती है। तो यहाँ पे सब एक ही चीज़ पढ़ानी है आपको आज के क्लास में, व्यवहारिक प्रयोग में बड़ी संख्याएँ, तो शिक्षण बिंदु में उसको लिख लीजिए। उसके बाद छात्राध्यापक कथन में आपको लिखना है, अब उसके बारे में बताना है बच्चों को व्यवहारिक प्रयोग में संख्याओं का कहाँ कहाँ यूज करते हैं हम। तो लंबाई में यहाँ पे देख लीजिए, लंबाई के एक मात्रक इकाई के लिए सेंटीमीटर का प्रयोग किया जाता है। जैसे किसी पेंसिल की लंबाई अगर हमको मापनी है तो वहाँ पे हम सेंटीमीटर का यूज करते हैं, परंतु एक पेंसिल की मोटाई दर्शाने के लिए हम सेंटीमीटर नहीं यूज कर पाएंगे क्योंकि सेंटीमीटर बड़ा हो जाएगा। तो सेंटीमीटर से छोटी मात जो होती है इकाई इकाई उसकी लम, आ, उसकी लंबाई मापने की मिलीमीटर, उसका यहाँ पे प्रयोग किया जाता है। उसके बाद इसको छात्र छात्रा कथन में देख लीजिए लिखा गया, छात्र छात्रा ध्यानपूर्वक सुनेंगे। व्याख्यान विधि थी तो यहाँ पे व्याख्यान विधि लिख दीजिए। और श्यामपट्ट कार्य पे सबसे पहले लिखा जाता है आपका प्रकरण, तो यहाँ पे सबसे पहले प्रकरण लिख दीजिए, व्यवहारिक प्रयोग में बड़ी संख्याएं। उसके बाद यहाँ पे एक सेंटीमीटर बराबर दस मिलीमीटर लिख दीजिए, या फिर एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर, ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिख दीजिए आप, जिससे बच्चे आराम से इसको नोट कर लेंगे अपनी कॉपी में और फिर याद कर लेंगे इसको।
अब दूसरा यहाँ पे आपको बताना है, इसी प्रकार जैसे अभी लंबाई मापने के लिए आपने बताया, उसी प्रकार गेहूँ, चावल या सब्जी के लिए किलोग्राम का प्रयोग करते हैं, किलोग्राम, ग्राम, इन सारी चीज़ों का जिसमें हम भार तोलते हैं उसका प्रयोग करते हैं। और इसी प्रकार धारिता यानी कि द्रव्य तरल पदार्थों को मापने के लिए हम लीटर या फिर मिलीलीटर का प्रयोग करते हैं। इसको भी छात्र छात्रा कथन में लिखी छात्र छात्रा ध्यानपूर्वक सुनेंगे और इसको भी आप व्याख्यान दे रहे थे तो यहाँ पे व्याख्यान विधि हो जाएगी। उसके बाद तीसरा आता है, यहाँ पे लास्ट में आता है स्पष्टीकरण। स्पष्टीकरण में आप लिख दीजिए, इन सभी मात्रकों में हम कुछ सर्वनिष्ठ शब्दों जैसे किलो, मिलीलीटर, जैसे किलोग्राम था, किलो मीटर था और किलो लीटर था, सभी में किलो आता है। इसी तरह से मिली भी आता है और सेंटी भी आता है। तो ये सभी में सर्वनिष्ठ था, सभी में था। आपको याद रखना चाहिए कि किलो का अर्थ होता है हज़ार। इसमें सबसे बड़ी जो इतनी चीज़ें हमने पढ़ी हैं उसमें सबसे बड़ी जो इकाई थी वो किलो थी, जिसका मतलब होता है एक हज़ार। अब इसके बाद छात्र छात्रा कथन में लिखिए, छात्र छात्रा ध्यानपूर्वक सुनेंगे और समझेंगे। स्पष्टीकरण विधि ये थी, आप स्पष्टीकरण दे रहे थे जो आपने पढ़ाया उसकी स्पष्टीकरण दे रहे थे तो ये स्पष्टीकरण विधि हो जाएगी। उसके बाद श्यामपट्ट कार्य पे इतनी सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं कि एक लीटर में एक हज़ार मिली लीटर होते हैं, एक किलोग्राम में दस लाख मिलीग्राम होते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप लिख सकते हैं। उसके बाद लास्ट में हम चलते हैं प्रस्तुतिकरण, यहाँ पे हमारा खत्म हो जाता है। प्रस्तुतिकरण आप वीडियो को रोक के आराम से लिख लीजिएगा, सारी चीज़ें यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। उसके बाद प्रस्तुतिकरण के बाद आता है हमारा लेसन प्लान का पुनरावृत्ति का प्रश्न। पुनरावृत्ति का प्रश्न यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, छात्र केंद्रित होता है ये। छात्रों से बीच बीच में पढ़ाई की क्लास, चालीस मिनट की क्लास में बीच बीच में कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं जिससे उनका ध्यान पढ़ाई की तरफ लगा रहे और उनका ध्यान इधर उधर ना भटके। तो छात्रों से यहाँ पे मिनिमम एक से दो प्रश्न पूछ सकते हैं चालीस मिनट की क्लास में, और मैक्सिमम तीन से चार प्रश्न भी इसमें पूछा जा सकता है। तो देख लीजिए यहाँ पे पहला प्रश्न है, कितने सेंटीमीटर में एक किलोमीटर बनता है, या फिर दूसरा प्रश्न है यहाँ पे आप अपनी कक्षा के कमरे की को किस इकाई से मापते हैं, इसके बारे में आपको बताना है। जिस कक्षा में आप पढ़ रहे होंगे आप बच्चों से पूछ लीजिए कि आप जिस क्लास में बैठे हैं इसकी जो लंबाई चौड़ाई है इसको हम कैसे नापेंगे, किस इकाई से नापेंगे। उसके बाद आता है हमारा मूल्यांकन का प्रश्न। मूल्यांकन के प्रश्न में जैसे वो पुनरावृत्ति का प्रश्न साथ छात्र केंद्रित था, मूल्यांकन का प्रश्न वो शिक्षक केंद्रित होता है। पूछा वो छात्र से जाता है, परंतु उसका जो रीजन होता है पूछने का, वो शिक्षक अपना मूल्यांकन करना चाहता है कि उसने जो पढ़ाया चालीस मिनट की क्लास में बच्चों को कितने अच्छे तरीके से उसने पढ़ाया कि उनको कितना समझ में आया है। तो यहाँ पे शिक्षक अपना मूल्यांकन करता है प्रश्न पूछ के। यहाँ पे देख लीजिए मिनिमम इसमें भी आप एक से दो प्रश्न पूछ सकते हैं, मैक्सिमम तीन से चार प्रश्न इसमें भी पूछा जा सकता है। पहला प्रश्न इसमें दिल्ली से मुंबई की दूरियों को कैसे मापेंगे, और दूसरा प्रश्न है एक ग्राम में कितने मिलीग्राम होते हैं। अब मूल्यांकन के प्रश्न के बाद आता है हमारे लेसन प्लान का सबसे लास्ट पॉइंट, गृह कार्य यानी कि होमवर्क। इसमें आप जिस हिसाब से क्लास में पढ़ाए होंगे, ज़्यादा पढ़ाए होंगे तो तीन चार प्रश्न भी दे सकते हैं, कम पढ़ाए हैं तो एक से दो प्रश्न काफ़ी है। तो यहाँ पे देख लीजिए और ये कार्य बच्चों को दिया जाता है घर से करके लाने के लिए, और अगली क्लास में बोल दीजिए कि चेक होगा ये चीज़, या फिर कोई चीज़ याद करने के लिए दिए गए हैं, दिया गया है उनको, तो बोल दीजिए कि कल आपको सुनाना है क्लास में। यहाँ पे देख लीजिए एक ही प्रश्न दिया गया है, एक सेब 40 ग्राम का है तो आठ सेबों का भार कितना होगा, इसके बारे में आपको बताना है बच्चों को। तो ये था आज का लेसन प्लान। काफ़ी दिनों से ये रिक्वेस्ट पड़ी हुई थी कि इस टॉपिक के ऊपर lesson plan बनाया जाए, तो मैंने आज आप लोगों के लिए, संडे का दिन होता है lesson plan के लिए, तो मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे ये lesson plan बना दिया है। आशा करता हूँ आप लोगों को lesson plan पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दिया करिए, जिससे मुझे पता चल सके कि कितने लोग मेरी वीडियोज़ को पसंद करते हैं। वीडियो काफ़ी लोग देखते हैं परंतु लाइक उतने नहीं आते, तो एक लाइक करने में आपका क्या जाता है, सिर्फ लाइक बटन पर क्लिक करना है और लाइक हो जाएगा, आपका कोई पैसा नहीं लगता इसमें, बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, कल की वीडियो में। कल मैं रीजनिंग पढ़ाऊँगा सुपर टेट का, तो उसमें मिलते हैं। सुपर टेट की तैयारी आप लोगों की ज़ोर शोरों से चल रही होगी आशा करता हूँ। और मिलते हैं तब कल की वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।